आज का हमारा टॉपिक है accomplice और approver, यानी कि सह अपराधी कौन होता है और sarkari gawah kon hota है। तो आज का हमारा टॉपिक यही है। आइए शुरू करते हैं। accomplice. accomplice मतलब होता है सह अपराधी। जिसने भी किसी अपराधी का किसी अपराध में साथ दिया हो वो होता है सह अपराधी, यानी accomplice. किसी भी अपराध में अपराधी का साथ देना किसी भी तरीके से वो होता है accomplice, सह अपराधी। जैसे फॉर एग्जांपल, चार दोस्त ने मिलके एक आदमी का मर्डर किया, तो चारों में से कोई एक एक्यूज्ड होगा जिसने चाकू मारा होगा, जिसने चाकू मारा होगा, जिस पर पूरा ब्लेम होगा कि इसी आदमी ने चाकू मारा है, इसी आदमी ने उसको जान लिया, तो वो हो गया एक्यूज्ड। लेकिन बाकी ने भी प्लान किया होगा, उसका हाथ पकड़ा होगा, पैर पकड़ा होगा, तो ये हो गया accomplice, यानी कि इन्होंने साथ दिया है उस अपराध में, ये हो गया accomplice. तो I hope कि आपको समझ आ रहा होगा। accomplice मतलब किसी भी अपराध में किसी भी तरीके से साथ देना, ये होता है एक सह अपराधी, accomplice. अब एक सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है, उसमें डिफाइन किया गया है accomplice. आप पढ़ सकते हैं डालमिया वर्सेस दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन। इसमें कहा गया accomplice वह मनुष्य है, वह आदमी है जो एक क्रिमिनल ऑफेंस में, क्रिमिनल ऑफेंस यानी क्रिमिनल एक्ट में भाग लेता है, जिसके लिए कि एक्यूज्ड फेसिंग ट्रायल यानी ट्रायल फेस कर रहा है, जिसके लिए एक्यूज्ड फेस ट्रायल फेस कर रहा है, उसी अपराध में उसका साथ दिया है, उसी को हम accomplice कहते हैं। तो सिंपल वर्ड में जानते हैं, किसी भी अपराधी का साथ देना किसी भी अपराध में, क्रिमिनल ऑफेंस में, वो accomplice कहलाता है, सह अपराधी कहलाता है। जैसे इसी case में एक एग्जांपल है, जैसे कि आपको पता है कि ये सामान चोरी का है और आपने उसको रिसीव करके छुपा लिया, तो जो चोर है वो एक्यूज्ड है, जो चोर है वो एक्यूज्ड है और आपने जानते हुए छुपा लिया, तो आप accomplice हैं, आप भी सह अपराधी हैं, आपने अपराध का साथ दिया है। इसीलिए आ, कभी भी चोरी का सामान ना लें अगर पता हो तो, नहीं तो आप भी accomplice बन जाएंगे। उसके बाद दो कैटेगरी का accomplice होता है, first principal in first category and principal in second category. First category में वो आता है जो आ, मतलब ज़्यादा मिला हुआ होता है, यानी कि ज़्यादा साथ देता है। जैसे कि आ, किसी चार आदमी थे, चार आदमी किसी के घर में गए और उस आदमी को जान से मार दिया, पीट पीट के मार दिया, जैसे भी मार दिया, उस आदमी को मार दिया। तो ये चार आदमी जो है, ये जो चार आदमी अंदर में है, ये हो गए फर्स्ट कैटेगरी के अपराधी, यानी फर्स्ट कैटेगरी के accomplice हो गए। उसमें से कोई एक एक्यूज्ड होगा या दो एक्यूज्ड होगा, लेकिन बाकी जो उन्होंने साथ दिया वो हो गए accomplice, जो फर्स्ट कैटेगरी के accomplice हो गए, क्योंकि वो अंदर थे, उन्होंने अपने आंखों से काम होते हुए देखा है, किसी की जान जाते हुए, मतलब जान लेने के लिए वहाँ पर तत्पर खड़े थे, तो ये हो गए फर्स्ट कैटेगरी के। अब एक आदमी था जो बाहर खड़ा था गाड़ी लेके, ये लोग आएंगे और गाड़ी से लेके भाग जाएगा, तो ये हो गया सेकंड कैटेगरी का आदमी, यानी कि सेकंड कैटेगरी का आदमी कौन हो गया, जिसने अपराध ना किया है ना देखा है, लेकिन उसने उसको बचाया है, अल्टीमेटली उसको बचाया है कि अगर कोई आएगा तो ये फ़ोन कर देगा या कॉल कर देगा, इसीलिए इसको सेकंड कैटेगरी का माना गया है। आई I hope कि आपको समझ आ गया होगा फर्स्ट कैटेगरी और सेकंड कैटेगरी, इतना आप खुद भी जान सकते हैं जब फर्स्ट कैटेगरी का कौन होगा और सेकंड कैटेगरी का कौन होगा। अब उसके बाद आते हैं एक्सेसरीज बिफोर फैक्ट और एक्सेसरीज आफ्टर फैक्ट, यानी कि एक्सेसरीज बिफोर फैक्ट इसका मतलब हुआ यानी कि जब जब अपराध हुआ, अपराध मिडिल में आता है, यानी कि अपराध होने से पहले जो प्लान किया गया, जैसे आ, किसी ने किसी को गोली मारना था, एक आदमी था जो गोली मारेगा किसी को, तो वो जो बंदूक जिसने प्रोवाइड कराया, जिसने बंदूक प्रोवाइड कराया, ये आदमी हो गया एक्सेसरीज बिफोर फैक्ट, यानी कि ये चीज़ जो बंदूक जिसने प्रोवाइड कराया उसको एक्सेसरीज बिफोर फैक्ट माना जाएगा। और जब गोली मार दिया, आदमी मर गया, एक्यूज्ड हो गया, उसके बाद अब उस बंदूक को जिसने भी जिसने भी छुपाया, यानी कि जिसने भी उस बंदूक को दोबारा ले जाके कहीं पर छुपा दिया, फेंक दिया, वो हो गया एक्सेसरीज आफ्टर फैक्ट, यानी कि उस बंदूक को छुपाना, उस आदमी को वहाँ से भगाना, ये हो गया एक्सेसरीज आफ्टर फैक्ट। किसी भी सामान, आप सिंपल वर्ड में जानिए, कोई भी सामान जो या प्लान, ओनली सामान नहीं प्लान भी, जो प्लान पहले बनाया गया है और जो सामान पहले खरीदा गया है उस आ, मैटर को यानी उस एक्ट को पूरा करने के लिए उसको बोलेंगे एक्सेसरीज बिफोर फैक्ट। और उस अपराध के बाद जो भी काम किया गया है उसके बाद भी प्लान हुआ होगा कि हम कैसे बचें, हम कैसे भागें, या इस चीज़ को कैसे यहाँ से हटाएं, या लाश को कैसे दफनाएं, तो ये हो गया accessories after fact. Fact murder है और उससे पहले जो प्लान है वो एक्सेसरीज बिफोर फैक्ट है, उसके बाद जो है वो एक्सेसरीज आफ्टर फैक्ट है, जो भी चीज़ हो। तो I hope आपको समझ आ गया होगा। उसके बाद हम जानते हैं sarkari gwah kon hota है, who is approver. Approver ही सरकारी गवाह होता है। तो इसमें एक case है Shankar versus state of Tamil Nadu, इसमें कोर्ट ने कहा था कि जो एक accomplice है, एक accomplice तो आप समझ गए कौन है, एक accomplice सह अपराधी है, वही approver बन जाता है, यानी कि जो सह अपराधी, अपराधी नहीं, जो सह अपराधी है वो approver बन जाता है, यानी कि सरकारी गवाह बन जाता है और वो प्रोसिक्यूशन का विटनेस बन जाता है, यानी सरकारी गवाह बन जाता है। लेकिन उसको दो टेस्ट पास करना होता है। पहला, जो भी वो बोल रहा है वो रिलायबल हो, यानी कि महत्वपूर्ण हो, और उसका जो टेस्ट मतलब उसका जो गवाही है वो कोरोबरेट होता हो, यानी कोरोबरेट मतलब जैसे भी कोई एविडेंस है उसके साथ मैच खाता हो, जो फैक्ट है उसके साथ मैच होता हो कि हाँ ये आदमी ये चीज़ बोल रहा है, ये चीज़ वहाँ पर हुआ है, तो उस तरीके से वो मैच होता हो, उसी को कोरोबरेट बोलते हैं। तो approver हम जान गए कि approver कौन होता है। approver वो होता है जो सरकारी गवाह बन जाता है। पहले तो वो सह अपराधी होता है, यानी अपराध में सम्मिलित वो भी होता है, लेकिन बाद में वो बोलता है आ, कि हम सरकारी गवाह बन जाएंगे, तो उसको सजाए माफ, उसकी सज़ा माफ़ कर दी जाती है। उसको कहा जाता है कि तीन सौ छः three hundred six C R P C के अंदर उसको एक ऑफ़र किया जाता है कि आप सरकारी गवाह बन जाइए accomplice को, यानी कि accomplice मतलब सहअपराधी को कहा जाता है कि आप सरकारी गवाह बन जाइए, आप हमसे कुछ मत छुपाइए, जो भी घटना हुआ आप हमको बता दीजिए, हम आपको माफ़ कर देंगे, यानी आपकी जो सज़ा है वो हम माफ़ कर देंगे। लेकिन उसमें कंडीशन ये होता है कि कोई भी ट्रुथ छुपाया ना जाए। अगर कोई भी ट्रुथ, अगर कोई भी सच्चाई एक कॉम्प्लेक्स छुपा लेता है तो वो approver नहीं बनता। approver बनने के लिए उसको सब कुछ सच सच बताना होगा, और जब वो सब कुछ सच सच बता देता है, सरकारी गवाह बन जाता है, तो उसकी सज़ा या तो माफ़ हो जाती है या कम हो जाती है। तीन सौ छः सी आर पी सी के अंदर उसको ऑफर किया जाता है। तो I hope कि आप जान गए होंगे कि एक कॉम्प्लेक्स क्या होता है, approver क्या होता है, और ये भी जान गए कौन कौन सा टेस्ट जो वो बोल रहा है, जो एक कॉम्प्लेक्स approver बनने के बाद बोल रहा है वो रिलायबल होना चाहिए, और जो भी वो बोल रहा है वो कोरोबरेट होना चाहिए, यानी मैच करना चाहिए, फैक्ट एंड इशू से मैच करना चाहिए। अब घटना हुआ मर्डर का और वो बात कर रहा है रेप का, तो ये नहीं होना चाहिए। अगर मर्डर है तो मर्डर के बारे में ही बात करें। तो ये हो गया approver का बात, तब वो approver बन जाता है, उसकी सज़ा माफ़ कर दी जाती है। अब आते हैं हम section one hundred thirty three of evidence act. ये बताता है एक कॉम्प्लेक्स के बारे में कि एक कॉम्प्लेक्स एक कॉम्पिटेंट विटनेस है जो कि एक्यूज्ड के खिलाफ गवाही देने पर या देता है, उसको हम एक रिलेवेंट फैक्ट मान सकते हैं, यानी कि एक रिलेवेंट उसकी जो वो बोल रहा है उसको हम एक रिलेवेंट मान सकते हैं और उसको हम सज़ा सुना सकते हैं। यानी कि इसका सिंपल वर्ड में समझें तो एक कॉम्प्लेक्स एक विटनेस है जो कि एक्यूज्ड के खिलाफ गवाही देता है और उसके बेस पर एक्यूज्ड को सज़ा सुनाना गलत नहीं होगा। ये कोर्ट का, ये section one thirty three of evidence act कहता है कि एक कॉम्प्लेक्स अगर एक्यूज्ड के अगेंस्ट गवाही दे दे तो उसके बेस पर आप सज़ा सुना सकते हैं, सज़ा सुना सकते हैं। लेकिन वन वन फोर बी यानी one hundred fourteen B of Indian evidence act कहता है कि जो भी एक कॉम्प्लेक्स, अगर एक कॉम्प्लेक्स कोई भी बात बोलता है तो उसको अनवर्थी माना जाएगा, अनवर्थी ऑफ क्रेडिट माना जाएगा तब तक के लिए जब तक कि वो कोरोबरेट ना कर जाए। जैसे कि उसमें लिखा हुआ है वन वन फोर बी में कि that an accomplice is unworthy of credit unless he is corroborated, यानी कि तब तक उसकी बातों को नहीं मानना चाहिए, उसके बातों की सच्चाई का कोई भी मतलब नहीं बनता जब तक कि वो कोरोबरेट ना कर जाए, यानी कि जो भी घटना हुआ है उससे वो मैच ना कर जाए, तब तक उसको अनवर्थी माना जाएगा। लेकिन वन थर्टी थ्री कहता है कि अगर एविडेंस नहीं भी है, एक कॉम्प्लेक्स अगर एक्यूज के खिलाफ बोलता है तो उस बेस पर उसको सज़ा मिल जाना चाहिए, मिल जाना गलत नहीं होगा, ऐसा वन थर्टी थ्री कहता है। और वन वन फोर भी ठीक अपोजिट कहता है कि जब तक कि कोरोबरेट ना हो तब तक वो ऐसा करना गलत है, नहीं हो ही नहीं सकता। तो ये दोनों आपस में कंट्राडिक्टरी है और जब ये कोर्ट पर डिपेंड करेगा कि कोर्ट वन थर्टी थ्री को मानेगा या वन वन फोर बी को मानेगा। उसके बाद एक case है in Haroon Haji Abdullah versus State of Maharashtra. इसमें कोर्ट ने कहा था कि एक कॉम्प्लेक्स एक कंपेटेंट विटनेस है जो कि कोर्ट, अगर कोर्ट चाहे, ये मैंने पहले भी कहा था one forty one one four B और वन थर्टी थ्री कॉन्ट्राडिक्टरी है, तो उसी का आंसर यहाँ है छुपा हुआ कि कोर्ट कोर्ट अगर चाहे अगर कोर्ट चाहे तो एक कॉम्प्लेक्स का जो भी बात है उसको एक्सेप्ट करे, हाँ, और अगर उसको लगता है कोर्ट को, अगर कोर्ट को लगता है, कोर्ट का ये पावर है, अगर कोर्ट को लगता है कि हाँ ये आदमी सही बोल रहा है, वो हंड्रेड परसेंट सेटिस्फाइड होता है, तो फिर वो कन्विक्ट कर सकता है आदमी को। यानी कि कोर्ट अनकोरोबरेट भी रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं है, कोरोबरेट करना कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर कोर्ट को ऐसा लगता है कि कोरोबरेट करना ज़रूरी है तो कोरोबरेट करेगा। अगर कोर्ट हंड्रेड परसेंट सेटिस्फाइड हो जाता है उसकी बात पर तो फिर कोर्ट कोरोबरेट नहीं करेगा, सीधा एक्यूज को सज़ा सुनाएगा। I hope कि आप आप।